इस एपिसोड में दोस्तो अपडेट लेने वाले हैं HDFC Life Insurance Company Limited का कंपनी बहुत बड़ी है काफी बार बात कर चुके हैं इसलिए Fundamentals में दोबारे से नहीं जाएंगे यहाँ पे क्यों इतना बड़ा breakdown जो है stock में देखने को मिला था देखो सबसे पहले तो मैंने आपको इस लेवल के बाद में भी का था कि stock इस resistance को break नहीं कर पाया है और यहाँ पे जहाँ break करना था वही red candle बनी है उसे volume ने भी थोड़ा support करा है तो stock drag down हुआ secondly क्या है कि budget के अंदर भी जो है insurance related जो पहले rebates मिलते थे वहाँ पे थोड़ा सा cut off करा गया है new regime के अंदर तो वो भी एक problem जो है देखने को मिली थी और इससे देखे company पे कोई although temporary effect पड़ता है बड़ अधरवाइस company बहुत बढ़िया company है HDFC Life हमें पसंद है 50-50 का बाट है सबसे बड़ी चीज और यहाँ पे नए dividend records की बात कर लें 31 में 2022 को last dividend एक रुपे 70 पैसे का stock ने डिकलिया करा था अब देखो charts पे बात करते है directly HDFC Life के और यहाँ पे आपको सबसे बहले देखना है कि 515 रुपे के stop loss के साथ में जो है एक नया बढ़िया entry position बन गया है और in fact 500 के support level तक भी जा सकता है तो अगर वहां तक stock जाता है तो नए positions को add किया जा सकता है और fresh entry बनाई जा सकती है secondly हांसे अगर breakout आता है तो stock को थोड़ सा void करना चाहिए क्योंकि फिर जो है stock कही ना कहीं बाद में retest करेगा क्योंकि देखो इतने directly इतने बड़े breakout जो है वो कहीं ना कहीं retest invite करते हैं और वो चीज हमें देखने को मिलेगी फिर नए positions को add किया जा सकता है तो यहां पर दो चीज़े आपको समझनी है अगर मंडे के दिन पर breakout आता है stock 550 की तरफ head होता है तो chances यही है कि वो retest करने इस level पर आएगा या फिर इस level तक भी जा सकता है तो वहां पर नए positions add करेंगे यहां पर मंडे के दिन पर अगर stock retest करता है मान लीजे 515 रुपे के आसपास आता है और यहां पर कहीं closing दे देता है तो आप यहां पर नए position को जो है favorable position बनती है और वहां पर हम लोग भी एक छोड़ी सी swing trade opportunity के हिसाप से buy करेंगे अब ही अगर आप देखेंगे तो एक dead cross देखने को मिल रहा है उसे आप से breakdown आया नहीं है तो इस वजह से trade जो है थोड़ी सी risky side पर होगी बाट यहां पर एक stock जो है वो काफी बढ़ी है इस वजह से हम लोग इसको थोड़ा सा risk के हिसाप से भी ले सकते हैं उमीद करता इफर्मेटिव लगी होगी like, share, subscribe जरूर करिएगा पसंद आया तो फिर मिलेंगे नहीं वीडियो के साथ में कोई भी doubt है प्लीज comment section में जरूर बताएगा शुक्रिया